इस छोटे से गाव में तयार हो रहे है जवान से लेकर एनेस जी कमांडो तक कद पांच फुट चार इंच शरीर मजबूत हाथ में छड़ी और होसला बुलंद इसके एक इशारे पर सरहद के नजदी कच्ची सड़क पर सेकड़ो युवातर के कड़ाके की थर्ण में भी दोड लगाते और कड़ा अभ्यास कर पसीना बहाते दिख जाते हैं अनुशासन ऐसा जैसा सेना के किसी ट्रेनिंग केंप में हो यह कोई मेजर करनल या ब्रिगेडियर नहीं बलकि सीमान्त गाओं का एक स्थानी रह युवक जीतेंदर सिंग चाड़क है जो सरहद के आसपास रहने वाले युवाओं को सेना और अन्य सुरक्षा बलों में भरती होने के लिए शारीरिक दमखम बढ़ाने के लिए मुफ्त प्रशिक्षन देता है भारत पाक अंतराश्ट्रे सीमा से सटे जम्मु जीले की बिशना तेसी के छोटे से गाओं नौगरा के जीतेंदर से प्रशिक्षन लेज़के युवाब भारती सेना, सी आर पेप, बीएसे फ और रेलवे प्रोटेक्षन फोर्स में अपनी सेवाएं दे रहे हैं यह उनके कठोर परिशम का ही नतीजा है कि उनके द्वारा प्रशिक्षित चार युवा के निस जी में बत और कमांडो तयनात हैं एक छात्र राजे शर्मा से नामे घावलदार के पद पर रहते हुए अंतराश्ट्रे शूटिंग पिस्टल का खिलाडी है सीमांत गाव में जीतेंदर सिन को अधिकतर युवा सोना चाचु के नाम से जानते हैं युवा प्रशिक्षन चुरू करने से पहले और बाद में उनके पाउँ छूकर उन्हें सम्मान देते हैं सोना चाचु की कहानी भी बेहद रोचक है उनमें युवाओं को प्रशिक्षन देने का जुनून अपने छोटे कद की वज़े से ही आया चाचु कहते हैं कि उन्हें जिन्दगी में एक ही मलाल है कि वें छोटे कद के कारण भारतिय सेना में भरती नहीं हो पाए अपने जज़बे को जिन्दा रखने के लिए उन्होंने वर्ष 2014 में गाउं की एक सड़क पर मिट्टी डलवा कर समतल किया और फिर युवा आते गए और कारवां बनता गया आज उनके पास 4-580 युवा सुबह शाम प्रशिक्षन ले रहे हैं खुद पेशे से खेती बाड़ी करने वाले सोना चाचु युवाओं की हर प्रकार से मदद भी करते हैं जितेंद्र सिंग युवाओं को केवल शारीरिक प्रशिक्षन ही नहीं दे रहे बलकि उन्हें लिखित परिक्षाओं के लिए भी तयार कर रहे हैं इसमें उनका साथ दे रहे हैं गाउं के ही युवा सुर्जीत वर्मा जो खुद भी कश्मीर प्रशास्निक सेवा की तैया ही कर रहे हैं। उनके प्रशिक्षन के बलबूते जम्मू कश्मीर पुलिस में हाल ही में सब इंस्पेक्टरों की भरती से पहले लिये गए 40 किया है। जितेंद्र सिंकई युवाओं को नशे से भी छुटकारा दिला चुके हैं। जितेंद्र ऐसे युवाओं की काउंसलिंग करने के साथ सेना में भरती होने के लिए उनका मनुबल भी बढ़ाते हैं। उनके सिखाए करीब 20 युवा नशा छोड़ सेना में अपनी से वाएं दे रहे हैं। जितेंद्र युवाओं को फास्ट फूड खाने से मना करने के साथ दूद, दही, फल और घी खाने के लिए प्रेरित करते हैं। सरहद के बास रहने वाले युवाओं की परवरिश्पाक गोलाबारी की गंद के बीच हुई है। हमने क्यों को अपन झाले युवाओं के बास रहे हैं।